ये ज़रूर दिमाग में रखे जब भी आप ये सोच रहे हैं कि आपने घर लेना है या फिर नहीं लेना Hello everyone, welcome back to my channel Indo-Canadian Desi I hope आप सब लोग बहुत बड़ी होंगे तो guys, आज के वीडियो में हम बात करेंगे ये जो बढ़ती real estate market है के हैंड़ा में मेरी mortgage payment काफी बढ़ गई है पहले की मैं अपनी story में घुस हो, मैं आपको समझा देता हूँ कि यहाँ पे किस-किस तरह के interest rate होते हैं तो यहाँ पे main famous है, वो है एक variable interest rate और एक fixed interest rate अब fixed interest rate में क्या होता है For example, आपने आज एक loan लिया 3% और से lock करा लिया fixed interest rate पे अगले 5 साल के लिए अब चाहाँ bank of Canada गारे 5% पर जाए जाए 6% पर जाए आपकी mortgage payment नहीं change होगी वो आप 3% की हिसाब से ही देते रहेंगे On the other hand, अगर आपने variable interest rate लिया है उसमें जो आपकी mortgage payment है या कोई भी loan की payment, वो change होती जाएगी अगर आपने 3% पर लिया था और आज का rate 6% चल रहा है या फिर 7% चल रहा है और आपका trigger rate हिट हो गया trigger rate क्या होता है? trigger rate वो होता है कि जब आपने जिस भी percentage पे loan लिया है जो भी आपकी payment जा रही है वो आपका interest rate कवर नहीं कर पारे है तो वो आपकी payment चेंज करते है और फिर जो पूरा amount होता है वो interest की towards ही जाता है जो की मेरे साथ हो और या आपको कैसे बता लगता है आपको आती है ऐसी चिठी bank से जो की मेरे को पिछले एक साल में 5 और 6 letter आये है क्योंकि जब interest rate बढ़ता गया जब वो 3% की उपर गया तो मेरा trigger rate हिट हो गया जिसके बाद उतना amount interest की तरफ नहीं जा रहा था तो अभी क्यों रहा है जो भी मैं amount मतली पे कर रहा हूं principle की तरफ कुछ भी नहीं जा रहा है सारा interest की तरफ बश जा रहा है इसी को कहते है trigger rate हिट होना मेरे साथ क्या हुआ मैंने last day ली थी एक property उस time पे variable rate चल रहा था around 1.92% तो मैंने variable rate पे वो property ली थी fix मुझे 2.2 मिल सकता था बड़ मैंने नहीं लिया because that was my exit strategy कि अगर मुझे इस deal से बाहर होना है बातने बेर तो I bought it on variable interest rate and जब trigger rate हुआ तो बढ़ते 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 आज जो मेरी monthly payment है उसमें almost 400 से 500 डॉलर का increase आया है hit तो हुआ है but क्योंकि मेरी ये deal में जो मेरी property है ये cash flow positive है तो जो मेरा cash flow positive है तो बड़ा impact हुआ है अभी भी I am still positive not that much what I used to be क्योंकि आपका principle नहीं कट हो रहे इस पर कही रस्ते भी होती है जो आप कर सकते है आप अपने लेंडर से बात करके भी payments की frequency बढ़ा सकते है या फिर आप principle की towards होड़ी payment कर सकते है या फिर आप fixed rate पर भी जा सकते है पर जैसे भी fixed rate तो भहाँ जादा चार रहा around 7% or more तो उस पर तो मैं भी नहीं जा रहा हूँ looking at the market scenario it might come down again these are all speculations क्या पता है एक दो साल या तीन साल में नीचे आता है तो I'm okay with that क्योंकि अभी भी मेरी property में कोई negative cash flow में नहीं गई अब देखिए ये भी purchase पर डिपेंड करता है तब ही मैं whenever you're getting into real estate investing सो समझ के calculation देख के अपना invest करिए अब ये अगर बहुत बड़ी purchase होती 800,000 डॉलर या 1,000,000 डॉलर की उपर तो मेरी हाल अस्तरा होए थी क्योंकि ये जो अभी मैं चार फांसों बोल रहा हूँ कोई बड़ी बात नीए डबल amount होता इसलिए सो समझ के investment करिए कि अगर वो महंगी property भी है कि आप इतना hits से सकते हैं तो वो भी एक अच्छी deal हो सकती है I know आजकल यहां पर बहुत ये debate चल रही है कि is the right time to buy houses or not देखिए वो depend करते हैं आपकी situation पे भी and बढ़ते interest rate में क्या आप वो mortgage handle कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे बट मेरी सोच ये कहती है कि purchase price अगर आप high लेते हैं तो वो purchase price आपके पूरे जिन्दी रहता है बट अगर आपका purchase price कम है और interest rates आता है interest rate तो कभी ने कभी नीचे आएगा याएगा ये ज़रूर दिमाग में रखिए जब भी आप ये सोच रहे है कि आपने घर लेना है या फिर नहीं लेना वोड़ा बहुत रिस्तो देखिए होता ही होता है इसलिए मैं कहता हूँ contingency का रूम हमेशा रखिए और अपनी exit strategy भी त्यार रखिए झाल झाल